नमस्कार दोस्तों, मैं परवेज आलम। कहते हैं अभी पूरे world में, पूरी दुनिया में जो है जंग जारी है, एक देश दूसरे देश को नीचा दिखाने के लिए। जी हाँ, चाहे फिर वो कोई भी देश हो। जी हाँ, अभी जो जंग जारी है आपने सुना ही होगा, हमास और इजराइल का जंग। जी हाँ, फिर से अभी दो जंग जारी है, दो, दो नए मोर्चे खुल रहे हैं आपस में। क्या सच में world war 3 होने वाला है? हाँ, अगर ये विश्व युद्ध फिर से शुरू हो गया तो क्या होगा? रूस की यूक्रेन से युद्ध, इजराइल की हमास से युद्ध, हाँ, और इजराइल की हमास और हिजबुल्लाह से युद्ध, ये जारी है। चीन की कोशिश है ताइवान पर कब्जा जमाने की। चीन तो हमेशा शुरू से ही जो है वो अपने कुटिल चाल से जाना जाता है। चीन, जी हाँ, वो चीन की बात कर रहा हूं जो चीन को हमारा, जो हमारा इंडिया, हमारा भारत एक वक्त में साथ दिया था, वो चीन फिर से जो है अपना वो कुटिल चाल जो है दिखाना शुरू कर दिया है। और चीन की तो हमेशा कोशिश ही रही है पीछे से वार करना। चीन की कोशिश है ताइवान पर कब्जा जमाने की। नाटो रूस के खिलाफ अलग हथियारों को जुटाने में लगा हुआ है। जी हाँ, अमेरिका दुनिया के सबसे स्ट्रेटजिक स्थानों पर अपने युद्धपोत और स्ट्राइक ग्रुप्स तैनात कर रखा है, यानी कर रहा है युद्ध के लिए। क्या ये तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत है? आइए जानते हैं थोड़ा विस्तार में। रूस जो है, रूस की यूक्रेन के साथ युद्ध, चीन लगातार जो है ताइवान के आसपास जंग जो है उकसाने वाला जो है <laughs> वो काम कर रहा है। अमेरिका दुनिया भर में अलग-अलग जगहों पर अपनी जो है नौसैनिक फ्लीट और मिसाइलें जो है वो खड़ी कर रहा है ताकि युद्ध पता नहीं कब शुरू हो जाए। और नाटो देश जो है रूस की सीमा के पास न्यूक्लियर बम जो है तैनात कर रहा है। क्या ये सारे लक्षण ये नहीं बता रहा है कि दुनिया में फिर से तीसरा युद्ध जो है शुरू होने वाला है, जो तीसरा, जो थर्ड, जो third world war होने वाला है? पहले शुरुआत करते हैं हम अमेरिका से। अमेरिका ने हाल ही में फिलीपींस में अपनी सुपरसोनिक परमाणु मिसाइलों को तैनात किया था। इसके अलावा उसके कई सारे जो है आपको कैरियर स्ट्राइक ग्रुप और एम्फीबियस रेडी ग्रुप्स को दुनिया के अलग-अलग जगहों पर तैनात किया है। USA Theodore Roosevelt carrier strike group इस समय जो है साउथ चाइना सी में तैनात कर दिया है। USS America amphibious group Japan के साबोस बंदरगाह पर तैनात कर दिया है। USS Ronald Reagan carrier strike group Philippine सागर में तैनात कर दिया गया है। यूएसएस ड्वाइट डी जो है ये आ, आपको अगर बात करें तो Eisenhower carrier strike group लाल सागर के पास जो है तैनात कर दिया गया। अमेरिका की बात कर रहा हूं। गाजा में, हाँ गाजा में पायर डिटैचमेंट को जो है तैनात कर दिया गया है। दक्षिणी अमेरिका के पास USS George Washington carrier strike group तैनात कर दिया है, जबकि उसके पांच जंगी जहाजों का ग्रुप जो है उत्तरी अमेरिका के पास तैनात कर दिया गया है। जी हाँ, ये तैनात जो कर रहा है अपने ग्रुप्स को लड़ने के लिए, यही तो third world war का निशान है। मतलब ये है कि ईरान, उत्तर कोरिया, रूस और चीन कहीं से किसी ने भी जंग की शुरुआत की अगर, तो अमेरिका इन सबको एक करारा तमाचा देने वाला है। यानी कि वो करारा यानी कि जवाब देने के लिए एकदम रेडी है, अलर्ट है। उसके सभी स्ट्राइक ग्रुप्स में परमाणु मिसाइलें तैनात है, फाइटर जेट्स में खतरनाक मिसाइलें और बम भी लगा करके वो रेडी बैठा हुआ है। जी हाँ, अब बात करते हैं नाटो। नाटो से जुड़े देशों का बड़ा फैसला क्या है, देखिए आप, ग्रेट ब्रिटेन की बात करें, कनाडा है, लातविया है, लिथुआनिया है, द नीदरलैंड्स है, पोलैंड, फिनलैंड, फ्रांस, चेक गणराज्य, स्वीडन और इस्टोनिया ने मिलकर यूक्रेन को रूस के टारगेट्स पर स्ट्राइक करने को कहा है। ये सभी देश मिलकर यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं, हथियार भी दे रहे हैं। रूस की इंटेलिजेंस का दावा है कि रूस की मुख्य इंटेलिजेंस एजेंसी ने ये पुख्ता दावा किया है कि नाटो देश रूस के खिलाफ परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कभी भी कर सकता है। रूसी जासूसी एजेंसी का मानना है कि इस हमले से पहले नाटो देश पहले साइबर अटैक करेगा, उसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक करके सभी रूसी नेताओं को मार सकता है। इसके बाद पूरी तरह से रूस के खिलाफ जंग छेड़ेंगे। रूस का ये भी दावा है कि नाटो इसके लिए सालों से यानी कि बरसों से इसकी तैयारी कर रहा है कि कब लड़ाई शुरू हो। हाँ, अब देखें, चीन जो है किसी भी समय कर सकता है हमला, किस पर? ताइवान पर। दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्ट्स ये भी मानते हैं कि चीन बड़े पैमाने पर मिलिट्री को तैयार करने में लगा हुआ है, क्योंकि वो कभी भी ताइवान पर भी नहीं, तब कभी भी किसी पर भी हमला कर सकता है। हाँ, फिलहाल तो उसकी ताइवान पर हमला करने की जो है बिल्कुल निशान है, उस पर कब्जा करने का जल्द से जल्द प्रयास करेगा चीन। इसमें भारी मात्रा में सैनिकों को ले जाने वाला जंगी जहाज और अन्य अटैक वॉरशिप्स होंगे।
My dear friends, ये भी माना जा रहा है चीन, चीन ये हमला ताइवान पर जून में करेगा। जी हाँ, ये अगला महीना, वो भी अमेरिका से ताइवान को मिलने वाले छियासठ एफ सिक्सटीन फाइटर जेट्स की डिलीवरी से पहले। चीन के साथ समस्या ये भी है कि उनके पास पर्याप्त जंगी जहाज ही नहीं है, यानी कि एम्फीबियस लैंडिंग क्राफ्ट। इसीलिए वह अपने सैनिकों को ताइवान तक पहुंचाने के लिए सिविलियन बोट्स और फेरी का इस्तेमाल करेगा। ये काम उसने शुरू कर दिया है। चीन जो है सिविलियन नावों के जरिए एम्फीबियस लैंडिंग क्राफ्ट की कमी को पूरा तो बिल्कुल नहीं कर सकता है। ऐसे मिशन के लिए सिविलियन नावों का इस्तेमाल एक गलत निर्णय है। इससे चीन के सैनिकों को खतरा होगा, क्योंकि ये बोट्स जो है जंग के हिसाब से नहीं बनाई जाती हैं। हाँ, जो सिविलियन नाव होते हैं। लेकिन चीन ताइवान पर हमला करने के लिए कम से कम 10 से पंद्रह हजार बोट्स, जहाज, क्राफ्ट्स का इस्तेमाल कर सकता है। उसके पास जितने भी नाव होंगे, चाहे वो सिविलियन हो, सेना के हो या फिर व्यावसायिक की हो क्यों ना हो, उन सब का इस्तेमाल वो करेगा। जी हाँ, मरता क्या ना करता। हाँ, तो अब तो एक ही बात बची है कि भाई ती-, तीसरा विश्व युद्ध, और अब यानी कि तीसरा विश्व युद्ध में कौन देश बचेगा, कौन देश तबाह होगा, ये तो समय के गर्भ में छुपा हुआ है। तब तक वीडियो पर बने रहिए, मस्त रहिए और खुश रहिए। मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे और जो बेल आइकन का बटन है उसको दबाए, ताकि जो भी वीडियोस आने वाला होगा उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।